दुनिया के सबसे आसान सी बिर्यानी की रेसिपी आज आपकी साथ में मैं शेयर करने जा रही हूँ बहुत आसान है इसे बनाना बहुत जल्दी बन जाती है कूकर में हम इसे बनाएंगे और जो इसके खुश्बू है ना वो साथ घरों तक जाएगी सही बता रही हो आपको त इसलिए यहाँ पर मैंने पांच प्याज लिये हैं जिनने लंबा लंबा काट लिया है प्याज को हमें brown होने तक पकाना है फ्लेम को हम रखेंगे medium पर और प्याज को हम बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि यह evenly हर तरफ से कुक हो जाएं देखिए प्यास को हाई फ्लेम पर मत पकाईएगा ये सोच कर कि ये जल्दी ब्राउन हो जाएंगे नहीं टेस्ट अच्छा नहीं आएगा वो जल जाएंगे इसलिए फ्लेम को मीडियम पर रखें इसे बीच बीच में चलाते रहें कम से कम 10-12 मिनिट का टाइम लगेगा ये इस तरीके से ब्राउन हो जाएंगे क्योंकि प्यास हैं बहुत सारे और फ्लेम हमने कम रखा हुआ है तो जैसी इनका कलर इस तरीके का आ जाएगा उस टाइम कुकर में ही छोड़ देंगे टो बाकी रख देते हैं और आगे का प्रोसेस करते हैं खडे मसाले में लाएंगे एक काली लाइची आधा टुकड़ा दालचेनि का हैंधा ये काली मिर्ची और लॉंग ली है मैंने तीन तीन कूट कर तो अब इन्हें भी लगातार चलाते हुए एक मिनिट के लिए और पकाएंगे अब बिर्यानी है तो इसमें हम डालेंगे काजू भी तो दस से बारा काजू है जिसे मैं डाल रही हूँ और इसे भी कुछ सेकेंड्स के पेस्ट अदरक लेसन के पेस्ट को भी लगबग लगबग एक मिनिट के लिए लगातार चलाते हुए हम पका लेंगे तो देखिए ये भी हो गया है और अब हम इसमें डाल देंगे खूप सारी सबजियां तो जो सबजियां आपको पसंद है वो आप इसमें डाल सकते हैं मै अब हम इसे बढ़िया तरीके से mix करेंगे और mix करते हुए ही सब्जीयों को हमें 2 मिनिट के लिए पकाते रहना है तो इसी तरीके से हम इसे चलाते रहेंगे सब्जीया आप चाहें तो इसमें मतर वगेरा भी डाल सकते हैं शिमला मिर्ची भी डाल सकते हैं वो तोटली आपका चोईस है तो देखिए ये इसे हमने 2 मिनिट के लिए पकाया है अब डालेंगे इसमें मसाले तो सबसे पहले आधा चम्मच हम हल्दी पाउडर का डाल एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर एक चम्मच धनिया पाउडर आधा चम्मच गरम मसाला नमक डाल देंगे थोड़ा सा स्वात के अनुसार और दो चम्मच बिर्यानी मसाला किसी भी ब्रैंड का आप बिर्यानी मसाला ले सकते हैं या चाहें तो घर पर भी बना सकते हैं मस लो पर तो mix करते जाएए और flame को low कर दीजे लो करने के बाद में हम इसमें डालेंगे दही हमने flame को low इसी लिए ही किया था ताकि जो दही है वो फटना जाए आधा कब हमने फैटा हुआ दही लिया है दही को जरूर से फैटे ऐसे दानेदार दही मढ डालेगा तो दही को डाल है अब हम इसे ढख देंगे और दो मिनिट के लिए ढख कर इसे ऐसे ही पकने देंगे जब आप इसे इस तरीके से ढख कर पकाएंगे तब ही इतनी बढ़िया सी खुश्बू आने लग जाएगी यकीन मानिए आपको लगेगा कि यह फटा-फट से बन जाए और फटा-फट को पहले ही भिगो कर रखा हुआ है उस इसाब से यहां पर एक कप पानी मैंने अभी डाला है थोड़ा पानी में बाद में डालोंगे चलिए अब बनाएंगे लेयर्स तो यहां पर मैंने डाल दी है पुदीने की पतियां जो की बिर्यानी में बहुत ज़रूरी है एक चमच मैं इसमें घी का डाल रही हूँ फ्राइ किये हुए अनियंस ब्राउन अनियंस जो हमने फ्राइ किये थे वो डाल दिये है थोड़े से और यह देखिए चावल एक कप चावल है जैसा कि मैंने बताया दस मिनिट के लिए मैंने इसे बिगो दिया था तो यह जो चावल है इस दुबारा से हम डालेंगे पुदीने की पतियां थोड़ा सा कटा हुआ धनिया भी मैं इसमें डाल रही हूँ इसके साथ ही ब्राउन अनियन्स बाकी के जितने भी बचे हुए हैं वो सारे के सारे इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा मैं यहां पर गरम मसाला स्प्रिंकल कर रह बहुत अच्छी खुश्बू और स्वाद आएगा इससे और इसके साथ ही थोड़ा सा मैं इसमें नमक और डाल रही हूँ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेगा यह है केसर वाला पानी यह है आधा कप तो टोटल डेड़ कप पानी हो गया एक कप चावल में एक कप हमने पहले डाला और आधा कप मैंने केसर के साथ में डाला है इसके साथ ही यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा थोड़ा घी हर तरफ डाल देंगे घी थोड़ा थोड़ा ताकि बढ़िया सी खुश्बू आए और बढ़िया सा स्वाद भी आए बस इसके बाद ह इसको बंद करेंगे प्रेशर अपने आप खुलने देंगे और ये देखिए बहुत ही खुश्पुदार और मज़ेदार सी बिर्यानी बनकर तयार है ये देखिए ये कितनी खिली खिली बनकर तयार हुई है एक एक दाना एकदम अलग सा हो रहा है सर्व करने से पहले पांच म करके जरूर से बताईएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में तब तक के लिए बाए